Easy Cooking में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं chaulai ke laddu. Navratri शुरू हो चुके हैं तो आजकल सभी के घरों में फलाहार और व्रत की चीज़ें बनती हैं। तो chaulai ke laddu वैसे तो सब बाज़ार से ले आते हैं, लेकिन घर में बनाना क्योंकि सबको ट्रिकी लगता है, पर आज हम देखते हैं कि इजीली हम इसे किस तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मैंने chaulai ली है। chaulai ये 250 ग्राम ली है और इसे मैंने बाज़ार से ही भुना हुआ ले लिया था। और आजकल इजीली मार्केट में भुनी हुई chaulai मिल जाती है और इसके लिए ले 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 रही हूँ मैं 250 ग्राम गुड़, जिसे मैंने छोटे पीसेस में काट लिया है। गैस पे मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, बहुत ज़्यादा पानी हमने इसमें यूज़ नहीं करना है। गुड़ मेल्ट हो जाए बस इतना सा ही पानी हमें लेना है। अब ये गुड़ मैंने इसमें डाल दिया है। अब जैसे जैसे टेम्परेचर इसका बढ़ेगा ये गुड़ हमारा जो है वो धीरे धीरे मेल्ट होना शुरू हो जाएगा। आप देख रहे हो थोड़ा थोड़ा सा मेल्ट होना भी शुरू हो चुका है। अभी हम इसको थोड़ी देर ऐसे ही रहने देंगे। अब ये देखिए जैसे अब इसका टेम्परेचर बढ़ा, अब इसमें धीरे से उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम इसको चलाना शुरू कर देंगे। बहुत ज़्यादा भी हम इसको नहीं पकाएंगे, हमें सिर्फ इसकी एक तार की चाशनी बनानी है और ये बहुत ही जल्दी से बनकर तैयार हो जाती है। देखिए इसमें जैसे बबल्स आए तो चेक कर लेंगे। ये देखिए इसमें एक तार की चाशनी हमारी बन चुकी है और ये बहुत ही जल्दी बन चुकी बन गई है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और ये जो हमारी chaulai थी हम इसमें इस मिक्सचर को चाशनी को डाल देंगे। अब चाशनी को हमने हाथ से मिक्स नहीं करना है, किसी भी लैडर या पलटे की हेल्प से इसको मिलाएंगे। जब तक हम इसे सारे अच्छे से मिक्स करेंगे तब तक हमारी चाशनी भी ठंडी हो जाएगी। तो पहले हमें किसी पलटे की हेल्प से ही chaulai को चाशनी में मिक्स करना है। आप देख रहे हो मैं हाथ का बिल्कुल यूज़ नहीं कर रही हूँ, लैडर की हेल्प से ही उसको सारा मिक्स कर रही हूँ। और चाशनी का ध्यान रखना है कि हमें एक तार की ही चाशनी बनानी है। अगर आप उसको ज़्यादा गाढ़ा कर देंगे तो चाशनी डालते ही इसमें एकदम जम जाएगी और फिर लड्डू बनाने हमारे मुश्किल हो जाएंगे। अब ये लड्डू बनाने के लिए मैंने हाथों को गीला कर लिया है और लड्डू chaulai लेकर हम उसको हाथ से दबा दबा कर अच्छी तरीके से गोल लड्डू बना लेंगे। chaulai को दबाना अच्छे तरीके से है, नहीं तो फिर वो रखते ही टूट जाएंगे। ये देखिए दूसरा लड्डू भी मैं इसी तरीके से बना लूँगी। और जब लगे हमारे हाथ ड्राई हो गए तो फिर से हमें अपने हाथ को गीला करना है और chaulai हाथ में उठाकर हाथ से प्रेस करते हुए गोल गोल लड्डू हमें इसके बना लेने हैं। और ये देखिए फटाफट हमारे लड्डू बनकर तैयार हो गए। तो अब नहीं लगाना आपको कुछ भी ट्रिकी इसमें, तो ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और घर में बनते हैं तो बिल्कुल साफ़ सुथरे तरीके से हम इसे बनाते हैं। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करिए, नवरात्रों में इसे बनाइए, खाइए, एंजॉय करिए। Thanks for watching. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.